Web Development से रिलेटेड बहुत कुछ चेंज हो चुका है, इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से एंड तक बताऊंगा कि कैसे आप लोग एक Web Developer बन सकते हैं। मुझे इस फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है और मैं आप लोगों के साथ अपना ये एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ ताकि मॉडर्न एरा में आप लोग Freelancing कर सकें Web Development की सहायता से, या तो जॉब के थ्रू या फिर किसी और तरीके से पैसे कमा सकें। बेसिकली आप लोगों को एक profitable Web Developer RoadMap देने वाला हूँ आज।
इंडिया के अंदर बहुत कंपनीज हैं जो कि एक्सेसिबल वेबसाइट बना रही हैं।
ये अपने सर्वर में कुछ ज़रूरी चेंजेस करने वाली है।
What is an average salary of software developer in India?
I would say 10 to 12.
अब Web Development सिर्फ HTML, CSS, JavaScript नहीं होता है। Web Development की सहायता से बहुत सारी वेबसाइट्स पावर होती हैं। Web Development अगर एक बहुत ही बेसिक लेवल पे बात करूं तो HTML, CSS and JavaScript की सहायता से जो वेबसाइट्स आप लोगों को देखने को मिलती हैं, किस तरह से उनको क्रिएट किया जाता है, ये होता है। अब देखो, HTML, CSS and JavaScript are basic building blocks of any website. मैं आप लोगों को समझाता हूँ ये किस तरह से काम करते हैं और कोई भी इस दुनिया की वेबसाइट है अगर वो किस तरह से काम करती है। HTML जो कि एक बेयर बोन स्ट्रक्चर वेबसाइट का डिफाइन करता है, उसको आप कुछ इस तरह से समझ सकते हो जैसे आपकी ह्यूमन स्केलेटन होती है जिसमें सिर्फ हड्डियां हैं और कुछ भी नहीं है। CSS वेब पेजेस में स्टाइल्स देने के लिए यूजफुल होता है, यानी कि आपकी वेबसाइट्स को खूबसूरत बनाता है। आप इसको कुछ ऐसा समझ सकते हो जैसे कि हमारी स्किन होती है, हमारे नेल्स होते हैं, हमारे लिप्स होते हैं, जो कि हमारी बॉडी को एक खूबसूरती देते हैं। उसी तरह Web Development में CSS एक वेब पेज को ब्यूटीफुल बनाती है and JavaScript is the brain of client side. जैसे कि हमारा दिमाग होता है उसी तरह से JavaScript ये मैनिपुलेट करती है किस तरह से एक बटन पर क्लिक करके एक्शन लिया जाएगा, किस तरह से होवर करने पर एक्शन लिया जाएगा। ये सारी चीजें JavaScript के थ्रू आप लोग कंट्रोल कर सकते हो। अब server HTML, CSS and JavaScript को क्लाइंट तक भेजता है और क्लाइंट इसको पार्स करता है। जो सर्वर होता है उसके अंदर जो कोड चल रहा होता है उसको हम बैकएंड बोलते हैं और HTML, CSS and JavaScript जो कि हमारे यूजर तक यानी कि क्लाइंट तक पहुंचती है उसको हम Frontend बोलते हैं। अब पहले ऐसा होता था कि Frontend Development, Backend Development दोनों अलग अलग रोड मैप्स होते थे और दोनों लोग अलग अलग तैयारी करते थे, लेकिन आज की मॉडर्न एरा में आप लोग को Frontend and backend दोनों जानने होंगे। देयर इज नथिंग सच सिर्फ Frontend रोड मैप या बैकएंड रोड मैप। मैं एटलीस्ट रिकमेंड नहीं करता इस चीज को, आपको दोनों आना चाहिए। हाँ, you can specialize in Frontend या फिर you can specialize in backend या फिर डेटाबेस, लेकिन आपको आना Frontend, backend and database तीनों चाहिए। बैकएंड के अंदर बेसिकली एपीआईज एंड डेटाबेस दोनों आते हैं। Web Development एक बहुत ही रैपिड ग्रोइंग सेक्टर है जो कि 15% प्रोजेक्टेड है to grow in the next 5 years. Web Development के थ्रू ही पूरा इंटरनेट पावर किया जाता है। वर्ल्ड वाइड वेब की स्थापना 1989 में टिम बर्नर्स ली ने की थी और हमें पहली वेबसाइट 1991 में देखने को मिली थी और उसके बाद fast forward to 2024 there are 1.09 billion websites. Glassdoor की माने तो Frontend Developer की अराउंड 6 लाख पर एनम की सैलरी होती है एंड Backend Developer की अराउंड 8 लाख पर एनम की सैलरी होती है और ये एवरेज सैलरी है। आप लोग हमेशा इससे आगे जा सकते हैं। Web Development एक ऐसी फील्ड है जिसमें आप लोग बहुत ज़्यादा स्पेशलाइज करके बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं अलग अलग मीन से। अगर मैं जॉब्स की बात करूं तो सिर्फ यूएस में ढाई लाख जॉब्स होती हैं पर एनम Web Developer की, जिससे कि हमें पता चलता है कि ये फील्ड कहीं जा नहीं रही है। हाँ, डेफिनेटली कुछ चेंजेस होंगे in the way we write website, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, but this is a very profitable field. मैंने अपने कॉलेज टाइम में पांच फॉरेन इंटर्नशिप्स करी थी, जिनमें से तीन फॉरेन इंटर्नशिप्स मुझे सिर्फ Web Development के आधार पर मिली थी। इनफैक्ट मैं लवबरो यूनिवर्सिटी में सिर्फ इसीलिए सेलेक्ट हुआ था क्योंकि मुझे Web Development बहुत अच्छे से आता था along with my other skills जो कि उन लोगों को चाहिए थी। और आप लोग इस तरह की स्किल अगर जानते हैं तो definitely as a software developer आप लोगों को वैल्यू दी जाएगी। अब बात करते हैं कि आप लोगों को डिग्री की जरूरत है। मैं खुद आईआईटी खड़गपुर से ग्रेजुएट हूँ। आप में से कई लोग मुझसे पूछते हो, इसलिए मैं आप लोग को बताता हूँ मैं सिल्वर मेडलिस्ट हूँ, लेकिन उसके बाद भी मैं कहता हूँ कि आपको डिग्री की जरूरत नहीं है। हाँ, मैं एक बात जरूर मानता हूँ कि डिग्री जिसके पास होती है उसको मदद जरूर मिलती है, और जिसके पास डिग्री होती है उसको प्रेफर किया जाता है गिवन की नॉलेज दोनों लोगों की बराबर हो। लेकिन अगर किसी की नॉलेज ज्यादा है तो प्रेफर की जाती है आज की इंडस्ट्री में नॉलेज, ना कि डिग्री। वैसे तो मैं इस बात पे बिलीव रखता हूँ कि फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों आप लोगों को आना चाहिए जब आप Web Development कर रहे हो, लेकिन मैं आप लोगों को इस रोड मैप को दो भाग में बांटकर बताऊंगा, एक फ्रंट एंड और एक बैक एंड। फिर उसके बाद हम डेटाबेसेस की भी बात करेंगे और इंपैक्ट ऑफ एआई की भी बात करेंगे। बात करते हैं सबसे पहले फ्रंट एंड की। फ्रंट एंड में आता है HTML, CSS और JavaScript. सबसे पहले तो आप मेरे HandWritten नोट्स उठा लो, मैं डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स डाल दूंगा आपके लिए। और ये HandWritten नोट्स मेरे आप लोगों ने उठा लिए तो आपको इमेंसली हेल्प करेगा throughout your web development journey. अब आता हूँ HTML के अंदर। HTML एक फेयरली बेसिक टॉपिक है और आप लोग को समझ में आ जाएगा। ये बेसिकली स्केलेटन लिखने के लिए यूज होता है वेबसाइट्स का। आप लोग एक स्केलेटन लिख सकते हैं किसी भी वेबसाइट का HTML की सहायता से, जिसको आप स्टाइल करते हैं थ्रू CSS और उसके बाद फ्रंट एंड लॉजिक में JavaScript लिखते हैं। HTML आप लोग अराउंड वन वीक में इजीली कर सकते हो, जिसके बाद आप लोग CSS पे मूव करोगे और CSS से आप लोग स्टाइलिंग सीखोगे कैसे एक वेब पेज को स्टाइल किया जाता है। बेसिकली CSS में की वैल्यू पेयर्स होते हैं स्टाइल्स के, जैसे कि बैकग्राउंड कलर आप लोग सेट कर सकते हो, आप लोग कलर सेट कर सकते हो, आप लोग ये बता सकते हो कि बॉर्डर कितना बड़ा होना चाहिए, कितने पिक्सल्स का होना चाहिए, और भी बहुत सारी चीजें आप लोग सेट कर सकते हो। अब एक बार जब आप लोगों ने सिर्फ HTML सीख ली, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग बूटस्ट्रैप के थ्रू वेबसाइट्स बनाना स्टार्ट कर दो यूजिंग कॉपी पेस्ट कंपोनेंट्स। इसमें सिंपली आपको कॉपी पेस्ट करना है कंपोनेंट्स बूटस्ट्रैप की वेबसाइट से और आपकी वेबसाइट बिल्ड होती जाएगी होती जाएगी। ऐसा होता क्या है कि आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा सिर्फ HTML के थ्रू आप लोग वेबसाइट्स बना पा रहे हो। एक और रिसोर्स आपको बताता हूँ, उसका नाम है tailblocks.cc। आपको सिंपली प्ले CDN की जो लिंक है वो अपनी HTML में इंक्लूड करना है। बेसिकली एक स्टाइल शीट होती है उसको इंक्लूड करना है और इसके बाद यहाँ से आप लोग कंपोनेंट कॉपी पेस्ट कर सकते हो इस वेबसाइट से एंड बहुत कमाल की वेबसाइट बना सकते हो बिना CSS को लर्न किए, बिना JavaScript को लर्न किए। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि CSS JavaScript React learn नहीं करनी है, लेकिन सिर्फ HTML सीखकर कैसे वेबसाइट्स बनाना है ये आपको बता रहा था। मैं रिकमेंड करता हूँ एक बिगिनर को कि CSS के लिए दो वीक्स दे और उसके बाद जो है सीधा JavaScript में मूव कर जाए। अब डेफिनेटली दो वीक्स में आप पूरी CSS कंप्लीट नहीं कर सकते, लेकिन आप लोग एक बेसिक CSS जान सकते हो, जिससे कि आप लोग अपनी वेबसाइट्स बनाना प्रारंभ कर सकते हो। मैं अगर अपनी बात करूं तो इतना सारा एक्सपीरियंस होल्ड करने के बाद भी मैं बहुत प्राउडली कह सकता हूं कि मुझे CSS की सारी प्रॉपर्टीज याद नहीं है और ना ही याद करने की मुझे जरूरत है। मैं आप लोगों को एआई का इंपैक्ट भी बताऊंगा आगे, लेकिन अभी के लिए आप लोग बस इतना समझो कि दो वीक से ज्यादा CSS को नहीं देना है, उसके बाद सीधा JavaScript में आना है और प्रोग्रामिंग को सीखना है। JavaScript में आपको बेसिक से स्टार्ट करना है और एसिंक्रोनस नेचर ऑफ JavaScript, फिर जो JavaScript के मेन टॉपिक्स हैं, इवेंट लूप, ये सब चीजें आप लोगों को पढ़नी है और and around one to one and half months आप लोग को लगाना है JavaScript में, जिसके बाद आप लोग सीधा प्रोजेक्ट्स में मूव करोगे। अब इसके बाद बहुत सारे लोग कहते हैं रिएक्ट कर लो, नेक्स्ट.js कर लो, जेंगो भी सीख लो, बैकएंड सीख लो तमाम, लेकिन मैं कहता हूँ Frontend करने के बाद Frontend के प्रोजेक्ट्स बनाओ, बहुत बेसिक प्रोजेक्ट्स बनाओ, जैसे कि एक अलार्म क्लॉक, बहुत सारी चीजें हैं जो कि आप लोग बना सकते हो सिर्फ front end JavaScript, HTML and CSS का इस्तेमाल करके। और मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग ऐसा करें। आप लोग weather app, Myntra clone, Netflix clone जैसी ऐप्स बना सकते हैं जो कि मैंने इस चैनल पर बनाकर आप लोगों को दिखा रखी है, तो आप लोग ये सारे वीडियोस चेकआउट कर सकते हैं। एंड उसी के साथ साथ इन प्रोजेक्ट्स को बनाकर आप लोग कुछ अपने दिमाग से प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, किसी एक पर्टिकुलर वेबसाइट को क्लोन कर सकते हैं, उसमें कुछ फंक्शनैलिटी ऐड कर सकते हैं जो कि सिर्फ Frontend ओनली होगी। सो गाइस, एक बार आपको HTML, CSS and JavaScript के बेसिक्स आ गए, उसके बाद मैं डायरेक्टली रिकमेंड करूंगा आप लोग बैकएंड स्टार्ट कर दें। देखो बैकएंड बहुत सारी लैंग्वेज से सीखा जा सकता है, उसमें फ्लास्क आता है, उसमें PHP आता है, उसमें बहुत सारे फ्रेमवर्क्स आते हैं, रूबी ऑन रेल से भी सीख सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आप लोगों को कि आप लोग स्टार्ट करें एक्सप्रेस जेएस के साथ। अगर आपको बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आ रहा है और आप एकदम बिगिनर हैं तो Express JS is a great start. Express JS से आप लोग स्टार्ट करोगे तो आपको Frontend का बैकएंड से मिलना, फिर एपीआईज के बारे में और डेटाबेस के बारे में आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से पता चलेगा। JavaScript लैंग्वेज में आप लोग Frontend भी बना रहे होगे और आप बैकएंड भी बना रहे होगे, तो आपको बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा ये सब चीजें करना। फिर इसके बाद जो ट्रांजिशन होता है to frameworks like Next.js, ये बहुत स्मूथ हो जाता है। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि जब आप एक्सप्रेस जेएस यूज कर रहे हो तो आप लोग HTML यानी कि प्लेन HTML का ही इस्तेमाल करो। बहुत सारे टेम्पलेट इंजन होते हैं, जैसे पग नाम का एक टेम्पलेट इंजन होता है, वो आप सीख सकते हो definitely, but again don't waste your precious time. Start जब आप लोग कर रहे हो तो प्लेन HTML से स्टार्ट करो। तो आप लोग थोड़ा बहुत टाइम जब बिताओगे बैकएंड पे काम करने पर तो आपको पता चलेगा मिडिलवेयर क्या होता है, आप लोग को पता चलेगा कि कैसे काम करती है एक्चुअल में एक्सप्रेस जेएस, बहुत सारी चीजें आपको पता चलेंगी। और इसके लिए मेरा सिग्मा Web Development कोर्स जो है वो बहुत बढ़िया है। सिग्मा Web Development कोर्स के अंदर मैंने ये सारी चीजें बहुत अच्छी तरह से समराइज करी है, which means कि आप लोग को बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप लोग सिग्मा Web Development कोर्स से स्टार्ट कर रहे हो। HTML है, CSS है, JavaScript है, इसके बाद मैंने आप लोग को एक्सप्रेस भी सिखाई है उसमें। अब एक बार आपने दो चार प्रोजेक्ट्स बना लिए बैकएंड का इस्तेमाल करके, यानी कि एक्सप्रेस जेएस का इस्तेमाल करके, उसके बाद मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग डेटाबेस में आ जाओ। रिकमेंडेड डेटाबेस इज MongoDB। क्यों? क्योंकि इसका सिंटेक्स जो है वो JavaScript की तरह होता है। बिल्कुल आप लोग को JavaScript टाइप सिंटेक्स लिखने को मिलता है, क्लाइंट साइड पे भी, सर्वर साइड पे भी, और जब आप डेटाबेस पे काम कर रहे हैं तब भी आपको JavaScript टाइप सिंटेक्स लिखने को मिलता है। अब डेटाबेस को जब आप लोग सीख लोगे, उसके बाद जब आप एक्सप्रेस से इंटीग्रेट करने की बारी आएगी जब डेटाबेस को, तो आपको पता चलेगा कि प्रिज्मा और मोंगूज नाम की दो लाइब्रेरीज होती हैं जो कि आप लोगों को स्कीमास प्रदान करती हैं, जिससे कि आपको बहुत ईजी हो जाता है डेटा इंसर्ट करना और आप बग्स को अहेड ऑफ टाइम पकड़ लोगे अगर आप लोग कोई भी गलत डेटा इंसर्ट करने वाले हो या डिलीट करने वाले हो, जैसे भी आप लोग काम कर रहे हो। बेसिकली एक लेयर होती है डेटाबेस के ऊपर जो कि आप लोगों को प्योर JavaScript में मिलती है when you are using it with Express. Prisma या मोंगूज में से कौन सा, अगर आप लोग मेरे प्रोजेक्ट देखोगे तो मैं मोंगूज ज्यादा इस्तेमाल करता हूँ, but Prisma is equally good, Prisma भी काफी बढ़िया है। जब आप लोग मोंगोडीबी पे काम कर रहे हो ना, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग मोंगोडीबी कॉम्पस के बारे में देखो। बेसिकली मोंगोडीबी कॉम्पस एक जीयूआई टूल होता है जो कि आपका जो डेटाबेस है वो विजुअलाइज करा देता है आपको। फिर मोंगोडीबी एटलस के बारे में भी पढ़ो, जो कि आप लोगों को scalable MongoDB databases on the cloud प्रदान करता है। मोंगोडीबी की तरफ से पेड सर्विस होती है, हाँ फ्री टीयर होता है, लेकिन अगर आप लोग कुछ भी सीरियस प्रोजेक्ट कर रहे हो तो पेड होता है। फायदा क्या है इसका? फायदा इसका यह है कि आप लोगों का डेटाबेस जो है वो डाउन नहीं जाएगा अगर आपके पास बहुत ज्यादा लोड आ गया तो। अब इसके बाद अगर आप लोग सीक्वल सीख रहे हो, यानी कि स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज सीख रहे हो, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग माई सीक्वल और पीएचपी माई एडमिन को सीख लो। माई सीक्वल के साथ पीएचपी माई एडमिन को सीखने का फायदा जो आप लोग को मिलेगा वो ये होगा कि आप लोग विजुअलाइज कर सकते हो पीएचपी माई एडमिन के थ्रू। पीएचपी माई एडमिन सीखने के वक्त आप लोगों को पीएचपी आने की जरूरत नहीं है, आप लोग डायरेक्टली इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हो और आप लोग विजुअली एक जीयूआई टूल के थ्रू देख सकते हो आपकी क्वेरीज कैसे काम कर रही हैं। अब एक बार आप लोगों ने Frontend and back and का इस्तेमाल करके ऐप्स बनाना शुरू कर दिया, इसके बाद मैं कहूंगा Frontend के लिए आप लोग जाओ रिएक्ट की तरफ। क्यों रिएक्ट की तरफ? क्योंकि रिएक्ट से आप लोगों को पता चलेगा कि कितना आसान होता है Frontend बनाना। रिएक्ट एक बहुत बड़ी प्राइमरी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, जो कि है कि जब आप फ्रंट एंड्स बनाते हैं तब आपको बहुत सारा डॉम मैनिपुलेशन कोड लिखना पड़ता है। रिएक्ट में आप लोग स्टेट्स का इस्तेमाल करके, हुक्स का इस्तेमाल करके, रिडक्स का इस्तेमाल करके ये सारी चीजें बड़ी अच्छी तरह से मैनेज करते हैं। मैंने सिग्मा Web Development कोर्स में रिएक्ट को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाया है। This is one of the reasons कि मैंने रिएक्ट को अच्छे से पढ़ाया है कि रिएक्ट सीखना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर एक बार आप लोगों ने रिएक्ट सीख ली, मैं कहूंगा आप लोग जाओ नेक्स्ट जेएस की तरफ। जब आप नेक्स्ट जेएस की तरफ जाओगे तो आपको पता चलेगा कितना आसान हो जाता है आप लोगों के लिए Frontend plus back ends को मैनेज करना। Frontend आपका नेक्स्ट जेएस में रिएक्ट में बनता है और जो बैक एंड होता है वो काइंड ऑफ एक्सप्रेस की तरह होता है, बहुत ही सिमिलर होता है एक्सप्रेस के। अब अगर आपके पास एक अच्छा रीजन है तो आप एंगुलर भी सीख सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग कंफ्यूज है मैं कहूंगा ये रिएक्ट वाला राउट ही आप लोग जो है अपनाएं। रिएक्ट सीखो, नेक्स्ट जेएस सीखो और एक्सप्रेस सीखो, मोंगोडीबी सीखो, मोंगूज या प्रिज्मा में से कोई भी एक सेलेक्ट कर लो, you are going to make amazing applications. फिर कुछ एडिशनल टूल्स की मैं बात करूं तो आप लोग गिट और गिटहब को सीखो, कम से कम बेसिक गिट और गिटहब तो सीख लो। मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने आपको बताया दस मिनट में कोड को कैसे पुश करना है गिटहब पर, वो वीडियो आप लोग देख लो। इसके बाद आप लोग गिटहब कोपायलट जैसे टूल्स का इस्तेमाल करो। गिटहब कोपायलट पेड होता है, लेकिन गिटहब कोपायलट का एक ऑल्टरनेटिव है लामा कोडर प्लस ओ लामा। इन टॉपिक्स पर मैंने वीडियो बना रखा है, आप लोग कैसे GitHub Copilot kind of tool को फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो यूजिंग लामा कोडर। इससे क्या होता है ना कि आप लोगों को बहुत ही इजीली कोड सजेशंस देखने को मिलते हैं, तो आप लोग जो बॉयलर प्लेट कोड है वो लिखने में कम से कम टाइम स्पेंड कर रहे हो और प्रॉब्लम सॉल्व करने में ज्यादा से ज्यादा टाइम आप लोग लगा रहे होगे। अब ये करने के बाद आपको रुकना नहीं है, आप लोग को डिप्लॉयमेंट भी सीखना है, क्योंकि अगर आप लोग एक सफल Web Developer बनना चाहते हो तो आपको डिप्लॉयमेंट भी आना पड़ेगा। डिप्लॉयमेंट के बिना आपका काम नहीं होगा। डिप्लॉयमेंट के लिए मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप लोग पहले ड्रॉपलेट बेस्ड यानी कि लिनक्स वीपीएस बेस्ड डिप्लॉयमेंट की तरफ जाएं, यानी कि आप एक लिनक्स वीपीएस लें और उसमें स्क्रैच से ऐप्स को डिप्लॉय करें, और उसके बाद आप लोग एडब्ल्यूएस की तरफ जा सकते हैं या फिर आप लोग डिजिटल ओशियन का ऐप प्लेटफॉर्म है, वो मैं रिकमेंड करता हूँ आपको, आप जाकर देखो कि कैसे वो गिटहब से डायरेक्टली कोड उठा के आपके लिए एंड टू एंड डिप्लॉयमेंट कर देता है। अब मैंने आप लोगों को सिग्मा Web Development कोर्स एक बना के दिया हुआ है जिसमें मैंने ये सारी चीजें आप लोगों को बताई हुई हैं, एंड टू एंड कवर करी हुई है, आपको कोई टेंशन नहीं होगी। हाँ, थोड़ा टाइम जरूर आपका जाएगा, आपको अपना टाइम लेकर आना पड़ेगा, लेकिन आप एक सफल Web Developer बन जाओगे। तो सिग्मा Web Development कोर्स को एक्सेस जरूर कर लेना। इस वीडियो के साथ मैं आप लोगों को एक PDF भी दूंगा जिसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। जो भी चीजें मैंने इस वीडियो में आपको बताई है वो आपको एक PDF के फॉर्म में मिल जाएगी। अब एक बार आप लोगों ने ये सारी चीजें सीख ली, नेक्स्ट जेएस से पांच छह एप्लीकेशंस बना ली, when I से एप्लीकेशंस आपको सीरियस वेब एप्स बनानी है। इसके बाद आप एक स्टेप फर्दर जा सकते हो, TypeScript को सीख सकते हो। TypeScript को आप लोग नेक्स्ट जेएस के साथ यूज कर सकते हो। फायदा क्या है TypeScript को यूज करने का? आप लोग को टाइप सेफ्टी मिलती है, यानी कि आपके जो बग्स आने वाले एप्लीकेशन में वो आप अहेड ऑफ टाइम पकड़ लोगे। आप एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही ऑब्जेक्ट को बना पाओगे, उसके बाहर आप ऑब्जेक्ट्स को नहीं बना पाओगे। तो ये सारी चीजें आप लोगों को मिलती हैं TypeScript में, काफी आसान है सीखना। फिर जो डिजाइन है और डेवलपमेंट है, ये दो अलग अलग चीजें होती हैं। डिजाइनिंग का मतलब कि आपकी वेबसाइट जो आप बना रहे हो वो अच्छी दिख रही है, और डेवलपमेंट का मतलब जो आपको दिया जा रहा है वो आप चेप पा रहे हो कि नहीं। यानी कि मैंने आपको एक इमेज दे दिया, अब मैंने कहा इसको कोड करके HTML, CSS, JavaScript, Next.js या किसी भी एक फ्रेमवर्क के थ्रू लिखो, तो आप उसको रियलिटी में कन्वर्ट कर पा रहे हो यूजिंग कोड, उसे डेवलपमेंट कहते हैं। तो इन दोनों को कंफ्यूज मत करना। अगर आपकी वेबसाइट्स अच्छी नहीं दिख रही है ना, it means कि you are not a good designer. आप डिजाइन पिक करो इंटरनेट से और उनको रेप्लिकेट करने की कोशिश करो। यानी कि एक डिजाइन आपने एक इमेज उठा ली, गूगल इमेज सर्च से भी आपको मिल जाएंगी वेबसाइट्स, उनको नेक्स्ट जेएस से, HTML से, CSS से, रिएक्ट से, जो भी फ्रेमवर्क आप यूज कर रहे हो उसमें रेप्लिकेट करने की कोशिश करो। सो यार ये सारी स्टेप्स को फॉलो करने के बाद एक आप बहुत सफल Web Developer बन जाओगे। I wish you all the best. और मैं आप लोगों को कहूंगा कि जब तक आप लोग कोड नहीं लिखोगे, प्रैक्टिस नहीं करोगे, तब तक आप लोग एक अच्छे डेवलपर नहीं बन सकते। इसलिए प्रैक्टिस मोर एंड मोर, और आप लोग डेफिनेटली एक बहुत सक्सेसफुल Web Developer बन पाओगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.